जून, शेरी और डव ड्वाइट के साथ वर्जीनिया से पैड्रे लौटकर आ जाते हैं। उन्हें पता चलता है कि ट्रेसी स्ट्रैंड के पास है। वो तीनों ही स्ट्रैंड से ट्रेसी को ट्रॉय को लौटा देने के लिए कहते हैं। स्ट्रैंड उन लोगों को कहता है कि जब तक ट्रेसी उसके पास रहेगी, ट्रॉय पैड्रे पर अटैक नहीं करेगा। पैड्रे में रहने वाले लोगों को बहुत बुरा लगता है कि मेडिसिन और स्ट्रैंड ट्रॉय के साथ के अपने झगड़े को पैड्रे तक लेकर आ गए थे। उन लोगों को लगता है कि ट्रेसी को ट्रॉय को वापस लौटा देना ही इन सबसे बाहर निकलने का सबसे अच्छा तरीका था। उन्हें लगता है कि ट्रेसी को वापस लौटा देने से ट्रॉय पैड्रे के लोगों को अपना दुश्मन नहीं मानेगा और पैड्रे पर अटैक नहीं करेगा। स्ट्रैंड और जून एक दूसरे के ऊपर इल्ज़ाम लगाने लग जाते हैं। स्ट्रैंड कहता है कि जून ने पहले अपनी पहचान बदलकर अपने गुजरे हुए कल से छुपने की कोशिश की थी, बिल्कुल वैसे ही जैसे कि अब स्ट्रैंड कर रहा था। स्ट्रैंड उन लोगों को समझाने की कोशिश करता है कि वो अब पूरी तरह से बदल चुका था, लेकिन वो लोग स्ट्रैंड की बात सुनने के लिए तैयार नहीं होते और स्ट्रैंड को ट्रेसी के साथ बोट पर चलने के लिए कहते हैं। फ्रैंक स्ट्रैंड को जाते हुए देखकर उसे रोकता है। तब स्ट्रैंड उसे कहता है कि वो चिंता ना करे, वो सब कुछ संभाल लेगा। स्ट्रैंड, ट्रेसी, जून, शेरी, ड्वाइट सभी एक बोट पर ट्रॉय की तरफ़ रवाना हो जाते हैं। ड्वाइट ट्रॉय से रेडियो पर कांटेक्ट करता है और उसे बताता है कि स्ट्रैंड ने ट्रेसी को उठा लिया था और अब वो लोग ट्रेसी को ट्रॉय को लौटा देने के लिए आ रहे थे, लेकिन वो उसके सामने शर्त रखते हैं कि ट्रेसी के बदले ट्रॉय पैड्रे से दूर रहे। ट्रॉय उन लोगों से स्ट्रैंड को उसके हवाले करने के लिए कहता है। वो ट्रेसी के लिए स्ट्रैंड से बदला लेना चाहता था। ड्वाइट इसके लिए तैयार हो जाता है। स्ट्रैंड उन लोगों की बातों को सुन रहा था। वो ट्रेसी की आँखों की पट्टी हटा देता है और उसे पैड्रे की लोकेशन के बारे में बता देता है। ड्वाइट, शेरी और जून ये देखकर हैरान रह जाते हैं। अब वो ट्रेसी को ट्रॉय तक नहीं ले जा सकते थे, क्योंकि ट्रेसी ट्रॉय को पैड्रे की लोकेशन बता सकती थी। ट्रेसी तभी मौके का फ़ायदा उठाकर बोट से कूद जाती है। स्ट्रैंड भी ट्रेसी के पीछे बोट से कूद जाता है। उन दोनों के कूदने के कारण बोट का पावर बंद हो जाता है। ट्रेसी एक आइलैंड पर पहुँच जाती है। वहाँ उसका सामना walker से होता है। स्ट्रैंड वहाँ पहुँच जाता है और ट्रेसी को walker से बचाता है। स्ट्रैंड ट्रेसी के गले में नेकलेस देखकर चौंक जाता है। ये वही नेकलेस था जो उसने एलिशा को बहुत पहले दिया था। स्ट्रैंड को पहले तो समझ नहीं आता कि वो ट्रेसी के साथ क्या करे। फिर वो ट्रेसी को मेडिसिन के पास ले जाता है। मेडिसिन उस वक्त गुस्से में walkers को मार रही थी। वो एलिशा का लोकेशन जानना चाहती थी। मेडिसिन स्ट्रैंड के साथ ट्रेसी को देखती है। स्ट्रैंड उसे ट्रेसी के बारे में बताता है। स्ट्रैंड मेडिसिन को बताता है कि ट्रेसी ट्रॉय की बेटी थी। वो मेडिसिन को ये भी बताता है कि जून, ड्वाइट और शेरी ट्रेसी के पीछे पड़े हुए थे ताकि वो पैड्री की जगह के बारे में किसी को ना बताए। ट्रेसी मेडिसिन को बताती है कि उसे उसके पापा ट्रॉय ने मेडिसिन, स्ट्रैंड और सभी की सच्चाई बता दी थी। ट्रेसी को लगता है कि ट्रॉय सबकी रक्षा करता है और कभी भी गलत नहीं हो सकता। मेडिसिन ट्रेसी से पूछती है कि क्या वो एलिशा की लोकेशन जानती थी। ट्रेसी पहले तो इस बारे में बात करने से मना कर देती है। वो मेडिसिन को कहती है कि मेडिसिन के कारण उसकी माँ मर गई थी।
आखिर में ट्रेसी मेडिसिन को एलिशिया की लोकेशन पर ले चलने के लिए तैयार हो जाती है। मेडिसिन और स्ट्रेन लूसियाना के जो चाहिए वो ले लो सिस्टम का फ़ायदा उठाते हैं और एक ट्रक को जिसमें फुल टैंक पेट्रोल था हॉट वायर करके स्टार्ट कर लेते हैं। उन्हें उस ट्रक से एक गन भी मिल जाती है। जब स्ट्रेन का ध्यान हट जाता है, तब ट्रेसी उससे वॉकी छीन कर ट्रॉय को अपनी गैस स्टेशन की लोकेशन बता देती है। लूसियाना और डैनियल भी उस मैसेज को सुन लेते हैं और वहाँ पर पहुँच जाते हैं। वो लोग बहुत से साथियों के साथ वहाँ पर आए थे। लूसियाना चाहती थी कि मेडिसिन और स्ट्रेन ट्रेसी को ट्रॉय को वापस दे दे और होने वाले ब्लड शेड से बच जाए। डैनियल इस मामले में लूसियाना को समझाता है और मेडिसिन और स्ट्रेन की मदद करने का फैसला ले लेता है। डैनियल जानना चाहता था कि कहीं मेडिसिन और स्ट्रेन ट्रॉय के साथ ट्रेसी को लेकर कोई डील तो नहीं करने वाले थे। वो मेडिसिन को भी समझाता है कि वो मेडिसिन की हालत समझ सकता है क्योंकि उसने अपनी बेटी को खो दिया था, इसीलिए वो एलिशिया को ढूँढने में मेडिसिन की मदद करना चाहता था। वो तीनों एलिशिया की लोकेशन की ओर रवाना हो जाते हैं। रास्ते में ट्रेसी उन लोगों को ट्रॉय की बताई हुई एक कहानी सुनाती है। वो कहानी रेंच के बारे में थी, जब ओफेलिया ने बहुत सारे मासूम लोगों को जहर दे दिया था। डैनियल उसे ट्रॉय की सच्चाई बताने लग जाता है। स्ट्रेंज समझ जाता है कि डैनियल क्या खेल खेलना चाहता था। वो ट्रेसी का इस्तेमाल करके ट्रॉय को नुकसान पहुंचाना चाहता था, ठीक उसी तरह जैसे ट्रॉय ने ओफेलिया का इस्तेमाल करके डैनियल को नुकसान पहुंचाया था। स्ट्रेंज डैनियल को गन के निशाने पर ले लेता है। डैनियल गाड़ी को एक झटका देता है और स्ट्रेंज कार से बाहर गिर जाता है। मेडिसिन, डैनियल और ट्रेसी दूर चले जाते हैं। स्ट्रेंज को कुछ walkers घेर लेते हैं। स्ट्रेंज उनसे लड़ने लग जाता है। तभी एक स्वेट वैन वहाँ पर आ जाती है और उसमें से फायरिंग शुरू हो जाती है। वहाँ मौजूद सभी walkers मारे जाते हैं। उस ट्रक के अंदर तीन लड़कियाँ मौजूद थीं। वो लड़कियाँ एलिशिया की तरह दिख रही थी और खुद को एलिशिया बता रही थी। स्ट्रेंज को बचाने वाली तीनों लड़कियों की कहानी बहुत ही अलग थी। इन तीनों अनजान लड़कियों को एलिशिया ने बचाया था। वो स्ट्रेंज को बताती हैं कि एलिशिया कभी भी एक जगह पर बहुत देर तक नहीं रुकती थी। वो लोगों की मदद करने के लिए दूर दूर तक घूमती रहती थी। इस वजह से एलिशिया हर जगह एक कहानी, एक दास्तान बन गई थी। इतनी कि वो तीनों लड़कियाँ उसके वारिस को ज़िंदा रखने का काम कर रही थी। उनका मकसद था लोगों को ये एहसास दिलाना कि एलिशिया अब भी ज़िंदा है और लोगों का ध्यान रख रही है। इसीलिए वो एलिशिया की तरह कपड़े पहनने लगी थी, प्रोस्थेटिक हाथ पहनने लगी थी और अपने असली नाम को छोड़कर अपने आप को एलिशिया कहने लगी थी। ये कुछ हद तक एक कल्ट की तरह था। स्ट्रेंड को ये कुछ भी अजीब नहीं लगता। एलिशिया नंबर वन ने सीजन सेवन में टावर में एंटर होने के लिए स्ट्रैंड को अपना इंटरव्यू दिया था, लेकिन स्ट्रैंड ने उसे और उसके फादर को टावर में एंट्री देने से मना कर दिया था। टावर के डिस्ट्रॉय होने के बारे में सुनकर बाद में एलिशिया वन और बहुत सारे लोगों की एलिशिया ने एक नई जगह ढूँढने में मदद की थी। वो कहती है कि उसके पास स्ट्रैंड को मारने के लिए बहुत सारी वजह है, लेकिन उसने स्ट्रैंड को बचाया क्योंकि एलिशिया अगर उसकी जगह होती तो वो भी यही करती।
स्ट्रैंड ट्रॉय से कांटेक्ट करता है और उसे बताता है कि ट्रेसी मेडिसिन और डैनियल के साथ वहां गई थी जहां पर उसने एलिशिया को वॉकर के रूप में छोड़ दिया था। ट्रॉय अपने आदमियों के साथ लुसियाना के बेड़े में पहुंच जाता है। दोनों और लड़ाई शुरू हो जाती है। आखिर में ट्रॉय स्ट्रैंड को कांटेक्ट करके उसे ट्रेसी को लाने के लिए कहता है। वो स्ट्रैंड को एलिशिया की लोकेशन बता देता है। इधर ट्रेसी डैनियल और मेडिसिन को लेकर एक जगह पर पहुंच जाती है। वहाँ walkers का एक हर्ड जमीन में जम गया था, इसीलिए वो मूव नहीं कर सकता था। ट्रेसी उन्हें बताती है कि एलिशिया उसी झुंड में मौजूद थी। उस झुंड को ट्रॉय वहाँ लेकर आया था। डैनियल को walkers के झुंड में कुछ अजीब लगता है। मेडिसिन एलिशिया को उन walkers में ढूंढने लग जाती है। उसे एक वॉकर दिखाई देता है जिसका एक हाथ कटा हुआ था। उसे लगता है कि वो एलिशिया थी। वो उसके और नजदीक जाकर उसे ध्यान से देखती है। वो पहचान लेती है कि वो वॉकर एलिशिया नहीं थी। उसी वक्त ट्रेसी मेडिसिन को उस वॉकर के पास धकेल देती है और तब ये पता चलता है कि वो वॉकर ट्रेसी की मॉम थी। ट्रेसी मेडिसिन को बताती है कि उसकी माँ ने एलिशिया और मेडिसिन की बात को सुना और उनकी ये बात no one gones until they are gone ने उसको मार डाला था। मेडिसिन अब इस बच्ची से पूरी तरह से परेशान हो चुकी थी। वो डिसाइड करती है कि अब वो ट्रेसी को मार देगी ताकि वो आइलैंड को बचा सके। डैनियल मेडिसिन का इसमें साथ देता है। डैनियल ट्रेसी को एक पेड़ से बांधकर मारने के लिए तैयार कर देता है। मेडिसिन ट्रेसी को मारने के लिए आगे बढ़ती है। ट्रेसी अपने आप को बचाने के लिए मेडिसिन को बताती है कि ट्रॉय ने एलिशिया को फोर्थ वार्ड के पास मार दिया था। तभी स्ट्रेन वहां पर पहुंच जाता है और मेडिसिन को ट्रेसी को मारने से रोक देता है। वो मेडिसिन को बताता है कि उसे अब एलिशिया को ढूंढने की जरूरत नहीं है क्योंकि नकली एलिशिया उसकी विरासत को आगे बढ़ा रही थी। तभी ट्रेसी वहां से भाग लेती है। वहां मौजूद सभी walkers फ्रोजन ग्राउंड से बाहर निकलने लग जाते हैं। इधर गैस स्टेशन पर लड़ाई के कारण बहुत ज्यादा बर्बादी हो चुकी थी। दोनों तरफ के कई लोग मारे गए थे, लेकिन ट्रॉय भाग गया था। मेडिसिन और स्ट्रेन वहां पर पहुंच जाते हैं। मेडिसिन वहां के हालात देखती है और वो वहां मौजूद स्वेट ट्रक को चुरा लेती है ताकि वो ट्रॉय और ट्रेसी को ढूंढ सके। वहां सब लोग खुद को फिर से संभालने की कोशिश करने लग जाते हैं।